हलो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल HGK News Knowledge में राइस्थान में बयंकर बारिश के दोर के चलते जो पानी बड़े बड़े बांदों में आकर तो रुख गया है लेकिन इस पानी को बड़े बड़े बांद भी सेह नहीं कर पा रहे हैं जेहां दोस्तों हम बताने वाले हैं कोटा बैराज के बारे में दोस्तों कोटा बैराज से छोड़ा गया 1,62,000 क्यूशेक पानी सुबह से दोलपूर पहुंचना शुरू हो गया है इससे पहले सुबह चम्बल नदी का जलिस्तर एक बार फिर से 140 से बढ़कर 140.50 मिटर पहुंच चुका है देराज चम्बल नदी 144 मिटर से 140 मिटर तक पहुंच गई थी लेकिन चम्बल नदी खत्री के निशान से 10 मिटर उपर तक भी बह रही है जिस वज़े से तकरिवन 50 से अधिक गाउं अभी भी पूरी तरह से बाड में जल मगन है 2011 के रिकोर्ड को तोडने के बाद चम्बल नदी का जलिस्तर शुकरवार को कम होना शुरू हो गया था सनिवार को नदी का जलिस्तर एक बार फिर से बढ़ने की वज़े से अभी भी बाड पिरवावी छेत्रों में रात की उमीद नजर नहीं आ रही है चम्बल में बाड के आलात को देखते हुए कलेक्टर रखे जैस्वाल और जिला पुलिस अध्यक केशरी सिंग सेकावास सनिवार सुबे से बाड पिरवावी छेत्रों में डेरा जमाय हुए है किसी भी तरे से आपदा से निपटने के लिए एक बार फिर से SDRF को अलर्ट मोड पर रखा गया है पिरसासन अधिकारियों के मुतबिक आने वाले दिनों में बाड पिरवावी छेत्रों में रात मिलने की उमीद नजर नहीं आ रही है जम्बल में आई बाड की वज़े से खरीब की फसल चोपट हो जुकी है किसानों के कच्चे मकान डेने की कगार पर पहुंच चुके हैं दोलपूर दोरे पर आये जिला पिरबारी मंतरी बजनलाल जाटम ने भी राकिरतिक आपदा में हुए नुकसान का आकलन पर पीड़तों को सरकार मदद पहुचाने की निर्देश दिये हैं धन्यवाद दोस्तों हम आपके लिए मौसम विभाग से जोड़ी छोटी से छोटी ख़बर हमारे चैनल एच जी के नियूज नोलेज पर अपडेट करते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना न बूलिएगा